अभी तो मैं देख रहा हूँ इस सब के सब बवाल पे लगे हुए एक दम अभी मैं देख रहा हूँ कि चारो दुब लड़ाई जगड़ा चालू है बिचारे पवन को भी नहीं छोड़ा है लोगों ने एक बात मैं बताना चाहूंगा मुझे इची सची भी नहीं लगी है पर मैं बोल दे रहा हूँ मुझे कमेंट में भी लोग पूछ रहे हैं तो मैं बता दूँ कि मुझे अच्छा नहीं लगाया कि पोउन ने जो बोला पोउन सिंग ने जो भी बोला मुझे नहीं लगता गलत बोला रही है उसके बदले में अगर खिसारी कह रहे हैं की परिवार को लेकर बाते कर रहे हैं या किसी की जाती जिन्दगी में दखल अंदाजी कर रहे हैं कि परिवार के साथ ये वो तेकि अगर कोई लड़ाई जगड़ा है ना तो आपस में करना सीखो आपस में बात करो किसी के परिवार को लेकर कोई बातें मत करो कोई कटाक्ष मत करो सबको हेलो सबको हेलो जितने लोग मुझे को कह रहे हैं हाँ मैं बता रहा हूँ मेरी सुन लो जब आप लोग जानना चाहते हैं तो ध्यान से सुनना मुझे नहीं लगता कि पवण सिंग ने कुछ गलत बोला है ठीकEr? पवण सिंग ने अपने मन की बात रखी और पवण सिंग ने अगर कोई बात कही तो किसी एक बंदे को लेकर बात कही है फिर वो कोई भी हो किसी उसके परिवार को उसकी बेहन बेटी को कर देते हैं मुझ से हग देते हैं सब शब्द अच्छा नहीं लगता ठीक है आप तो मुझ से कर देते हैं तो मेरे ख्याल से पवन ने तो फिर भी कुछ नहीं किया है ठीक है पता नहीं मुझ सही नहीं जितने भी छेद दियें उपर वाले ने हर छेद से शायद तुम हग इस लिए और भी यहाया हैं। ने लोगो लड़ा ले बताई नहीं कि अंगुए फ्सक्रविक्वास शूल गहने हैं कि यह जानत तो । मैं पहुन को तब से जानता हूं जब पहुन इंडस्ट्री में इंट्री हुए थे रंगली चुनरिया तोरे नाम से देवरा बड़ा सतावेला से आप कह रहे हो लड़ने की बात कर रहे हो कि लड़ाई ये वो है तुम लड़ पाओगे पहुन से उठा के चार पटगनी पटके का ना तब समझ में आएगा कह रहे हो बाउंसर वाली बाड़ी है हीरो वाली बाड़ी हीरो वाली बाड़ी क्या होती है और बाउंसर वाली बाड़ी क्या होती है भागवान ने सब को बनाया है, सब को अलग-अलग रूप रंग दिया है, उसमें कुछ बात है तब ही नहीं उसको भी पब्लिक पसंद करती है, मैं गलत के रहो तो बताओ, एं? फोन नहीं उटा सकता है, तो कोई फोन मत करना, आप लोग बताओ, भगवान ने सब को बनाया है, अगर उसकी भी, अगर, मैं कहरो, कौन के चारी फैन है, लेकिन उसके अपने चार फैन है न, क्यूं है, क्यों कि कुछ खास बात है उसमें, तो उसके फैन है, कह रहो हीरो जैसी बाडी नहीं है, डांस करना नहीं आता, ये न एक ही दिया लेकिन अग एक ही से वह भारी है तो इसके लिए क्या और उसने क्या गलत कहा रोज रोज ट्रेंडिंग ट्रेंडिंग होता क्या है है चार्ट हो यूट्यूब चैनल बना कर उस पर चाम पर आप रहो बस लोगिए आज तक बीना मतलब राजपूत और यादों को लड़ा रहे हो और यहां वाल पे भी जितने राजपूत और जितने यादों है अपना दिमाग ठीक कर लो पहले इस लिए ठीक कर लो क्योंकि ये जो जाती वाद करवाता है ना ये जाती वाद की चक्कर में मत पड़ो अगर किसी में टैलेंट है तो उसके टैलेंट की इस्जळग करो también और उसने क्या गलत का है रोजज और उंगली उसको कियो कियो क्या उसके गान नहीं बसते हैं करें के चाहरे करता हूं करो मैं रैफरी बन जाता हूं मैं रैफरी बन जाता हूं दोनों लोग लड़ो आपने पता चल जाये का मैं किस का हाथ ऐसे ऊपर उठाउँगा पड़के का सुधर चाहो कुछ भी हो है दम पवन में तो है इंसान को इतना बोलना चाहिए ना जितना उसकी छमता हो एक्स्टा नहीं बोलना चाहिए उस बिचारे को इतना कोच दियो पावन को कि मजबूरी में आकर उसने फिर ऐसे वो बोला है हर बार कहते हो लाइब में आता यह कहता है नहीं बोलता है नहीं बोलता है हर बार कहते हो कि बोलता है कि नहीं बोल रहा हूं नहीं बोल रहा हूं मैं तुम्हारी लाइंग्विज में तुमको समझा रहो तुम कितनी उल्टी करते हो तुमको पता है कहते हो मैं नाम इसलिए लेता हूं क्योंकि मैं इज़त करता हूं तो देखो मैं भी तुम्हारा नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि मैं भी तुम्हारी इज़त कर रहा हूं कुझ यादो भी पसंद करते थे चार ठाकुर भी पसंद करते थे चार वार्व देक्टS करते तफ से विछारे कुछ जातीवात के चकर में किसी गलाकार को बってकि हो जातीवात के नामके नाम के जिएके नाम से पसंद नहीं कर रहा है लोगों के YouTube चैनल्स पर लोगों के YouTube वीडियोज ना उन्हा पर तुम्हारे चाहर चंशे जो पाल के रख्ए soldiers क्या करवा देते हो लो गालियां मा बेहन की सब कर बाते हो क्या लगता है अभी जाँच वैठे की तुछ पतΕ़ नहीं चलेगा, एक तुम ही पढ़ी लिखे हो बाकी सबन पढ़गा रहे हैं पहले खुछ सुधर जाओ यार दूसरे पर उंगली उठाने से पहले चीटा कसी करने से पहले ना खुछ सुधर जाओ किसी का कोई और मुद्दा होगा अभी मैं बोलूगा आम तो भी बोलेंगे चार चम्चों को बुलवा करकी भाई ये इसमें इनको बोला तुम्हारा तुरूंत अपना नाम डलवा कि उसमें गुसेर हो गई क्या भाइदा है बच्चा कोई और पैदा करेगा बाप का नाम देने के लिए खुद बैठे रो क्यों ऐसा करते हो बताव मुझे जब बर्दस्ती बीच में ने एक कमेंड डाला था मा और उसको लेकर तो चार लोगों ने उल्टा पुल्टा लाइन डालना चालू कर दिया कि यह है वो है उसने पलट के कुछ बोला और पहली बात बता देता हम वाल पर याद रखना अगर किसी की मा बहन के लिए किसी ने उल्टा कहा फिर चाहिए वो कोई भी हो तुम्हारी मा बहन तुम्हारी परिवार के बारे में कोई उल्टा नहीं कहता यहां तक आज तक मैं आध्मी जब चिढ़ेगा तो चार उल्टी बातें भी करेगा तुम्हे चिढ़ाया उसने थोड़ा सा बोल दिया और क्या कहँ दिया उसने तुमारे घर परिवार के बारे में बोला कहते हो दारुपी कि तुम कितना पते हो पता नहीं है कौन कितना पीता है पता नहीं है उसे जरा सा खाली कह दिया ऐसे खाली ठेंगा दिखा दिया तो इतना बुरा लग गया और तुम चाची के बाची पता नहीं किसको किसको सारे रिष्टों की मावेन कर देते हो तो उसका क्या कुछ को बड़ा बुरा लगता है क्यों सारा बुरा तुम्हारे अंदर ये बाकी दुनिया को तो बुरा लगता है नहीं बुरा लगने का सॉफ्ट्वेर लगता है सबने निकाल के फेक दिया है बताओ उमको एक्चुली क्या है देखो ये जो जातिवाद का बीज बोया है ना वो बीज बोना छोड़ दो जनता बहुत सीधी है उसको सीधे से रहने दो वो गाना सुनना चाहती उसको नहीं फरेख पड़ता कि पवन सिंग का गाना है कि खेसारी लाल का गाना है तुम आकर छी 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 कर रहे हैं ऐसे कितने छी तुमने वो किये पता है तो दुबारे लड़ाई उड़ाई की बात मत करना कि जो लड़ो उससे मैं तो खुद ही चाहता हूँ कि जो लड़ो और बोले हो ना कि आओ लड़ो तो जाओ उससे लड़ो और लड़के दिखाओ कि हीरो की बॉडिकाली दिखने के लिए घ्रींपर बाड़ी होती है और बाउंसर की बाउंसर ही ही्रो की रक्षा करताया तो उसको कि आगे से Gün सोच़ो समझो यार बैना मतलब किसी में टांग अड़ाओ अच्छा खासा उसका भी गाना आ रहा है तुम्हारा भी गाना आ रहा है आपस में रहो शान्ती से रहो तो कि जो भी जो भी कोई अगर कोई बात कह दे तो उसने दारू पी लिया है हैं मैं नहीं पीता हूं जब देश्ती मुझे भी बीच में तुमने कह दिया था कि दारूपी के बोल रहे हैं तुम्हारे मैनेजर साहब ने और तुम कितना पीते हूं पता नहीं कितनी फोटो तो आ गई है देख लो भी कुझी सोचिल मीडिया पर चेक कर लो कितनी फोटो जा गई है मत करो ऐसे यह सब ठीक है अगय से मेरे घर से समझदार हो फालतों चीज़े मत कर रहो और सबसे बड़ी बात किसी के घर परिवार में मत जाओ कि परिवार के लिए करो परिवार के तुम अपने परिवार के लिए कर लो अपने परिवार को जादा प्यार करो वह उसी में हम स चलाता है तुम नहीं चलाते हो तो दुबारा ऐसी नोटंगी मत करना किसी के परिवार के बीच में मत पढ़ना वरना कहीं तुम्हारे परिवार की छीटा कसी चलू वही न तो तुम फिर समल लेना सबके बस जबान है बोलना सबको आता है दुबारा ऐसी गलती मत करना मैं यह की पोस्ट से हटता है तो दूसरा हटता है तीसरा आता है तो जब भी कोई सीनियर होता है तो ठीक है वो आखरी सीड़ी पर पहुझता अगर वो बोश्बूरी में अच्छा गाना गाता है बंदा और गायकी की एक range पर पहुँचा है जहां आप सब उसको follow करते हो तो अगर उसने कहा कि ठीक है उसकी गाई धुनों को अगर लोग copy करते हो तो उसने क्या गलत कहा बताओ मत copy करो मत चोरी करो कहते हो छोटे भाई छोटे भाई हां कि छोटे भाई वगर है कि जितने छोटे भाई हैं यह हैं वो उन्हीं छोटे भाई हों के गाने चुराते हो तब समझ में नहीं आता उन्हीं के गाने को उठाकर गा देते हो तब ठीक लगता तब कहां यह बड़े भ प्युपया कहां से जम्हा करका आते हैं तब एक गान रेकॉर्ड करते हैं और तुरंत उनके गानों को रिपोट्ट मरवा देते हो पता एंधने के साथ क्या-क्या करवा देति UVASH चुरा ले तो शर्म नहीं वाइचा कर तो बहुत अच्छा गंदा काना देरे कम से कम कम क्यों ना तो आसा भरकते मीद देरे कम हो जाएंगे कहते आई को जैसे गम भेसा ही हो तुम करना पोड़ेंगे तो सब ठीक कर देंगे एंशन मतलो वि क्षिश यू Ал दा बैस्ट और मैं अपनी दर्शकों से बात कर लूँ भाई अगर मैंने गलत कहा है तो बताओ कि मुझे भी आप गलत कह रहे हो ठीक है और हाँ जाती वाद में मत पढ़ना दोस्त देखो मेरे पास बहुत सारे याद हो एक जो मुझे के बहुत प्यार करते हूं मैं राचपूत को भी खुलके सपे और लेकिन हां गलत इंसान को सपोर्ट ने करता है और देखो यहां बहुत सारे लोग जो चेड़ तो अगर कि अगर आप ही को कोई बार बार चेड़े तो आप क्या करोगे इनका खून गंदा है इनका कून साफ है तुम यहहो फिल्टर करने रिपोर्ट निकालते हो खून का उए एक बात खली ठैंगा दिखा दिया तो खून गंदा है अगर दुनिया भर के समाज में गंदगी फैला दिये हो तब तुम्हारा खुन साफ है फिल्टर है विस्लरी बॉटल है क्या बड़ा अजीब लगा सारे लोग उसने कहते हो कि कह दिया तुम्हारा नाम भी ने लिया उसने कह दिया और तुम कह रहें मैंने उनका नाम इसने लिया और अपने नाम के लिए किसे ने कह दिया तो उसको यह करवा दूंगा वो करद दूंगा क्योंकि नाम रजिस्टर्ड उसका बाई साथ सुनो एक नाम के ना बहुत सारे लोग होते हैं अगर ऐसे नाम रजिस्टर्ड होने लगे ना तब तो हो गया कल्यान क्या है देखो कमेंट में ना कि मैं क्या कहूं यार मैं इतना कहूंगा ना कि अपने दिमाग को ठीक रखिए लोग और गलत फैमी में मत पढ़िए यह इंडस्टि है यहां चीजें बनती हैं फिल्म बनता है फिल्म बनती है आलबम्स निकलते हैं आप लोग उसका मज़ा लीजिए परसनल लाइफ में किसी के मज़ जाये प्यूंकि जब आप उसमें जाते हैं ना तो कहीं ना कहीं आप कभी इसको अपना मान लेते हैं और उस आप नहीं ले पाते हैं तो आप किसी की चक्तर में मत पढ़िए किसी की परस्टनल लाइफ में आगे से मत इंटरफेर करना इतना पता दे रहे हैं यह अच्छी बात नहीं है क्योंकि तो अगर तुम्हारी बहन बेटी की घर परिवार की कोई इज़त करता है तो तुम्हारा गलत का यूट्यूब पर सब डलवाते हो धीरू भाई अंबानी के सामने इतना बड़ा घर इनकिनोंने इतनी बड़ी गाड़ी इतना बड़ा यह हैं तो जब इतने बड़े बड़े जुट बोल सकते हो यूट्यूब पर गरवा सकते हो लोग तो उस बंदे ने क्या कहा कि अगर दो पांच जार में वहां जाके यहां जागर गाती है तो क्या गलत कहा जो बजट लिये हो वही बजट बोला उसने तो क्या गलत कहा उसने बताओ उसने सही को सही कह दिया तो गलत कह दिया क्यों गलत कह दिया उसने सही कहा ना तो क्या गलत कहा जो करते हो उसको एक्सेप्ट करो ना जो कि क्या कहते हैं या भूल गया देखो ये बार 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 फोन आ रहा है सही को सही कह दिया तो गलत हो गया कि जब जूट इतना बोल सकते हो वह राइट्स है तो कोई सच बोले तो राइट्स नहीं है हम से कम जनता सच सुनेगी तो जनता को पता तो चलेगा कि यूट्यूब पे जो न्यूज आते हैं वो 99.99 परसेंट जूट है भाईया कमेंट एक मिठा हाँ एक चीज़ और कहेंगे यह बच्चे ने सही बात कहा है कमेंट में कोई भी हो कोई भी हो किसी को भी आप मा बहन की गाली मन देजे गुस्सा आता है न आप यह कह दिजिए हाँ वो गलत है वो सही है किसी को मा बहन की गाली मन देजे क्योंकि गल्तियां आपकी हैं हमारी होती है माबेहनों की नहीं होती है अगर आप लोग समझदार हैं और मेरी बात को समझ रहो तो मेरी बात को फिरसे सुन लीजिए किसी को कोई गलत है तो उसको कह दीजिए ये गलत इंसान है ये गलत इंसान है ये गलत इंसान है उतने में उसके लिए बहुत हो जाएगा मा बहन को गाली देखकर ना जो मा बहन सही है उनको गलत साबित मत करिए उनकी कोई गलते नहीं है, उनकी सिर्फ यही गलती है कि उमलों की बेन होगे, उनकी सिर्फ यही गलती है कि उमलों की मा है, तो चाहिए पावन हो चाहिए कि सारी किसी की मा बेन को गाली मत दीचे, किसी मा बेन को ने खिचना चाहिए, ठीके, उनकी इज़त करिये, यह अगर कहूं मैं बहुत सारे लोग हैं किसी को कुछ कहना है तो बताओ मैं उसको लाइव ले ले लिता हूं ले लूं क्या किसी को नहीं बहुत बोल लिया मैंने चलिए विश्यो अल्ड़ बैस्ट जी ओ भाईया देखो यह बात तो सही है कि बंदा अच्छा गाना गाता है ठीक है और चिढ़ाओ मत किसी को यार मैं पवन को बहुत पहले से जानता हूं कि बहुत पहले से जानतों रंगली चुनरिया तोरे ना बूप उनको बूछो के पहुन खुदी पता देगा इतना याद रखना कि लड़ाई बड़ाई वाली बातें मैं उसको जानता हूं बहुत अच्छे से जानता हूं उठा के चार नहीं हाट पटक पटकेगा समझ में आ कर दो